हरे कृष्णा, आज की कहानी में आपका स्वागत है। एक चीज़ आती है तो दूसरी चली जाती है। क्या आता है और क्या चला जाता है? उम्र के साथ सुंदरता कम हो जाती है। ईर्ष्या आएगी तो धर्म चला जाएगा, क्रोध आएगा तो धन मिट जाएगा। लोभ आने पर साहस कम हो जाता है और बुरे लोग का संग हमारी नैतिकता को कम कर देता है। बुढ़ापा आते ही सुंदरता कम होने लगती है। युवावस्था का जोश और खूबसूरती फीकी होने लगती है। यही प्रकृति का नियम है। ईर्ष्या करने से धर्म कम हो जाता है। हम कितना भी जप तप कर लें, अगर हम किसी से ईर्ष्या करते हैं तो उसका फल शून्य बराबर हो जाता है। क्रोध करने से धन की हानि होती है। माँ लक्ष्मी नाराज़ हो जाती हैं। तप की शक्ति कम होती है। लोभी व्यक्ति साहसी कभी नहीं हो सकता। वो परिश्रम पर विश्वास कम करता है और लूटने पर ज़्यादा। दूसरे के धन संपत्ति को लूटने की भावना यश कम करती है। बुरी संगत जीवन से नैतिकता को कम करती है। संगत का असर तो शास्त्रों में भी स्पष्ट लिखा है। कैकेयी ने मंथरा का संग किया, दुर्योधन ने शकुनी का। संगत के परिणाम भयंकर होते हैं। इसीलिए सत का संग करना चाहिए। जीवन में कृष्ण भक्ति को अधिक से अधिक उतारना चाहिए। धर्म और नैतिकता जीवन को सुखद बना देता है। सर्वम श्री कृष्ण अर्पणम।